जैसे मतलब जब शिव मंदिर से बापीस आएं जो पत्ती बेल पत्त्री फूल शिव जी पे चड़े थे वो नीचे शिविलिंग पे से नीचे गिर गए हो अब जैसे ये शिविलिंग रखा है आपने जल चड़ाया अब जल आप यहां से चड़ा रहे हो तो धीरे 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 चड़ाएं जिससे छीटे बाहर ना यहां तक छीटे रहे जला धारी तक चलेगा बाहर ना गिर और एक बात का समर्ण रहे यदी पेल पत्त्री फूल पत्ती जल चड़ाने के बाद यह सब अगर नीचे गिर जल जाए जला धारी पर गिर गया या नीचे उतर गया तुम्हारा पूरा जल चड़ जा तुम्हारे पास में चंदन नहीं है अभीर नहीं है गुलाल नहीं है कुछ भी नहीं हो तो भी अपने हाथ की तीन उंगलियों से रेखा तीन खीच कर और फिर जो माला आधिक आधिक भगवान की रखी थी उसी से भगवान का वापिस पूरा शंगार करकर फिर वापिस आई है भगवान को पूर शंगार भगवान का पूर शंगार करकर आई है कई लोग जल चड़ाने के बाद में भगवान का जो फूल पती नीचे रखी रह अगर उसी फूल से भगवान का खूफ सुंदा भगवान का करकर फीर आई है क्यों शिव का जब हम शंगार करकर आते हैं माता पार्वती जी ने देव अधिदेव महादेव का शंगार किया है आप लोगों के स्मर्ण में होगा राम जी ने माता जानकी का शंगार किया है राम प्राइंड सुनी होगी तो उसमें माता बेटी है शिला के ऊपर और भगवान राम उनका शंगार कर रहे हैं एक कववा आता है वो चोच मार कर जाता है सारा बरतान ताप लोगों ने श्रवन किया है तो राम जी माता सीता का संगार करते हैं भगवान कृष्ण राधा जी का संगार करते हैं एवल एक देवदी देव महादेव की कथा इसी है जिसमें पारवती जी शिव जी का संगार करती है शिव का संगार इसलिए कियों कहा जल चड़ाने के बाद वहीं पर पड़ी हुई पत्ती से फू को भी शिवजी का है उसी को धो कर वापिस भगवान कर शंगार कर करना चाहिए किस लिए कि है भोले माच जब मैं इस संसार सागर से जाउं अखंड सुहाग लेकर पूरी शंगार करकर इस धाम से जाउं ऐसी जो पड़ाओ जो पड़ा जंदन नहीं है